नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by K R. So friends, today we will be discussing about State Bank of India SBI के बारे में, बिकॉज बैंक ने आज अपना Q4 result and plus dividend का भी अनाउंसमेंट किया है। तो चेक करेंगे कैसा रिजल्ट आया है, कंपनी ने कितना डिविडेंड अनाउंस किया है। 819 के प्राइस में ट्रेड के लिए 0.96% को उछाल के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद डिविडेंड। कंपनी ने डिविडेंड कितना दिया है प्लस रिकॉर्ड डेट क्या है, रिजल्ट कैसा आया है, चार्ट में भी चेक करेंगे सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ देख सकते हैं कंपनी ने जो डिविडेंड अनाउंस किया है वो है आपके सामने, आ, वो है थर्टीन रुपीज सेवेंटी पैसा, तेरह रुपये सत्तर पैसा का कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया है। यानी कि एक शेयर पे आपको मिलेंगे थर्टीन रुपीज सेवेंटी पैसा का डिविडेंड अनाउंस किया है, जिसका रिकॉर्ड डेट देखिए कंपनी ने फिक्स किया है वो है आपका twenty two five two thousand twenty four, बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया है। एंड पेमेंट का डेट है five six two thousand twenty four. तो ये डेट को आपको ध्यान में रखना है। अगर आप इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको डीमैट अकाउंट में बाईस पाँच twenty two five two thousand twenty four तक एसबीआई का शेयर को अपने डीमैट अकाउंट में रखना पड़ेगा। डिविडेंड अमाउंट है थर्टीन रुपीज सेवेंटी पैसा पर share. Now moving to the result part. Result कैसा है जरा उसको चेक करेंगे। तो फ्रेंड थोड़ा छोटा है, रीजन बिहाइंड क्या है, क्योंकि देखिए consolidated and standalone result company ने दोनों एक ही पेपर में दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद द कंसोलिडेटेड रिजल्ट। यहाँ पर है, इसको हम लोग भी चेक करेंगे। आ, सबसे पहला चाहिए फ्रेंड, ये जो आ, पहला सर्कल जो मैं भी कर रहा हूँ दैट इज लास्ट ईयर का रिजल्ट। कंपनी ने ये आज रिजल्ट अनाउंस किया है और ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। अभी सबसे पहला चीज, चूंकि बैंक को एसबीआई बैंक है तो इनका अर्निंग जो आता है that would be through interest income and interest, interest on balance, others, सबको जोड़ दीजिए तो आपका बन जाएगा टोटल इनकम। तो टोटल इनकम देखिए कितना है, उसको जरा हम लोग चेक कर लेते हैं। ये लाल रेड लाइन जो देख रहे हैं, लाल कलर की रेखा जो है उसको चेक कीजिए। तो देखिए one lakh sixty four thousand nine hundred fourteen अभी आया है, लास्ट ईयर था वन लाख थर्टी सिक्स। तो ये देख सकते हैं ईयरली बेसिस में जंप है। Quarterly basis one lakh fifty three से बढ़कर के वन लाख सिक्सटी फोर, यानी ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस दोनों में कंपनी के इनकम में, बैंक इनकम में जंप देखने को मिल रहा है। अब है एक्सपेंस यानी कि खर्च। तो खर्च कितना है जरा उसको जरा चेक कर लेंगे। तो यहाँ देखिए ये एक्सपेंस का पार्ट बताया जा रहा है इस जगह पर, ये लाइन जो है तो इसको चेक कीजिएगा। तो एक्सपेंस आपका देखिए यहाँ पर वन लाख थर्टी थ्री का भी है, लास्ट ईयर था वन लाख नाइन, प्रीवियस क्वार्टर में था वन लाख ट्वेंटी नाइन। अब है इस एक्सपेंस को माइनस कीजिएगा आप इनकम के साथ, तो आपका आ जाएगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट thirty one thousand two forty three का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था twenty seven thousand two thirty, यानी ईयरली बेसिस में जंप है। Quarterly basis twenty three thousand seven ninety से बढ़कर के twenty, thirty one thousand two forty three, यानी फ्रेंड बहुत ही शानदार अभी तक रिजल्ट देखने को मिल रहा है बैंक का। अब है इसमें प्रोविजनिंग को माइनस करेंगे, प्रोविजनिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रोविजनिंग को माइनस करना है, जो कि वो पैसा होता है जो लग, जो साइड में रखा जाता है, जो पैसा डूब सकता है, रिस्की पैसा है। तो इस ये जो है, इस जो मैंने रेड किया उसको चेक कर सकते हैं यहाँ पर, आ, उसको चेक कीजिएगा तो देखिए प्रोविजनिंग 2391 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 3794 का, यानी ईयरली बेसिस में प्रोविजनिंग में गिरावट है जो कि बेटर है। लेकिन प्रीवियस क्वार्टर से चेक कीजिएगा तो 145 से 44, 1445 से बढ़ करके 2391 हो गया। तो क्वार्टरली बेसिस में प्रोविजनिंग बढ़कर आ रहा है और ईयरली बेसिस में घट कर आ रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा मिक्स्ड वाला पार्ट हो गया। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट ने प्रोविजनिंग को माइनस करेंगे, टैक्स को माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट आ जाएगा, प्रॉफिट फॉर द पीरियड आ जाएगा। तो देखिए कितना आया है, तो वो देख सकते हैं 21,736 का अभी आया है, लास्ट ईयर था 18,343, बहुत बड़ा जंप है कंपनी के नेट प्रॉफिट में। एंड प्रीवियस क्वार्टर चेक किया तो 11,282 से बढ़कर के 21,736। तो फ्रेंड बहुत ही जबरदस्त प्रदर्शन है। बस एक ही चीज यहाँ नेगेटिव देखने को मिल रहा है वो कंपनी का प्रोविजनिंग। ईपीएस 23.96 अभी आया है, लास्ट ईयर था 20.27। देखिए ईपीएस में भी अच्छा खासा जंप है एंड प्लस आपका प्रीवियस क्वार्टर से भी चेक कीजिएगा तो अच्छा खासा जंप है। फ्रेंड अभी तक तो रिजल्ट शानदार अच्छा देखने को मिल रहा है। प्रोविजनिंग थोड़ा सा बस एक नेगेटिव है और कुछ भी अभी तक नेगेटिव नहीं है। कंपनी का एनपीए को भी जरा चेक कर लेंगे। एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट, तो ये देख सकते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट 2.78 का अभी है, टू, लास्ट ईयर था 2.24 का अभी आया है। तो देखिए एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट में सुधार देखने को मिल रहा है, गिरावट देखने को मिल रही है, तो ईयरली बेसिस में बढ़िया है। क्वार्टरली बेसिस 2.42 से गिर करके 2.24, ये भी बहुत बढ़िया है। तो एनपीए में एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिल रहा है। परसेंट एनपीए में चेक कीजिएगा तो 0.67 से गिर करके 0.57 हुआ, ये भी बढ़िया है। एंड क्वार्टरली बेसिस में 0.64 से 0.57 हो गया। तो फ्रेंड एनपीए में गिरावट होनी चाहिए, गिरावट होगी तो इसका मतलब है एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड रिजल्ट जो रहता है बहुत ही शानदार रिजल्ट है, बस एक ही इसमें थोड़ा नेगेटिव है, वो है आपका प्रोविजनिंग। अब इसको चेक कर लेंगे मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट किया कि नहीं किया। तो फ्रेंड ये है, इसमें चेक कर सकते हैं, न्यूज़पेपर में आपको मिल जाएगा ये ईटी प्राइम में। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि SBI quarter four result, SBI post higher than expected PAT. तो पैट जो एक्सपेक्ट किया रहा था उससे ज्यादा आया है, हम लोगों ने देखा 21,000 प्लस आया है एट, एट 20,698 करोड़, डिविडेंड 13.70। ये देख सकते हैं the reported profit surpass the street estimates. Street expect करी थी 16,695 का, 16,695 का आया कितना समझ सकते हैं 20,698 का जबरदस्त उछाल है एंड मार्केट एस्टिमेट को बीट किया है। ओके, और तो रिजल्ट हो गया बहुत जबरदस्त एंड इस कारण से देख सकते हैं शेयर में उछाल भी देखने को मिला है। अभी बस आपको क्या ध्यान देना है, ये जो लेवल जो है ना 840 के रेंज में, 840 850 के रेंज में ये रेसिस्टेंस का काम करेगा। बाइंग तभी इनिशिएट करना जब 840 850 के नीचे में क्लोजिंग आ जाए तब, बिकॉज ये रेसिस्टेंस है, यहाँ प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकता है, डबल टॉप भी बन सकता है, तो पहले क्लोज होने दीजिए और तब उसके बाद जो रहता है कुछ बाइंग की सोचना चाहिए। नीचे में सपोर्ट बनकर आएगा 791 का चार्ट, अभी बहुत ही बुलिश चार्ट है, कहीं से कोई गिरावट का संकेत नहीं है, लेकिन चूंकि अभी सेंटीमेंट थोड़ा नेगेटिव चल रहा है तो इस, इस रेसिस्टेंस के ऊपर ही में कोई बाइंग इनिशिएट करना चाहिए। तो फ्रेंड ये था important update regarding SBI quarter four result, dividend and chart. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.